आज हम बना रहे हैं दिवाली स्पेशल नमकीन। ये बना रहे हैं सूजी और चने के आटे से। आप अगर ये नमकीन खाएँगे, बहुत ही सिंपल, इजी, हल्दी और अजवाइन के स्वाद की, तो कहेंगे वाह क्या नमकीन है, क्या स्वाद है इस नमकीन का। आप जरूर जरूर ये बार बार बना के खाएँगे। ये कई दिनों तक आप स्टोर कर सकते हो, ऐसी ये नमकीन बनती है। इसके लिए हमने सूजी ली है, एक कप सूजी को मिक्सर पर ग्राइंड करना है बिल्कुल बारीक। और फिर लिया है चने का आटा। चने के आटे के बाद हमने डाला है नमक। नमक के बाद अजवाइन मिलाएँगे। अजवाइन के बाद हल्दी भी मिलाएँगे। हल्दी के बाद हम तेल भी डालेंगे। तेल डालने के बाद हम इसे हाथ से मसल मसल के इस सूजी और चने के आटे को मिक्स करेंगे अच्छी तरह से, ताकि ये अच्छी तरह हमारी नमकीन कुरकुरी क्रंची बन जाए। इसलिए देखिए इसे अच्छी तरह मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद इसे हम पानी से आटा गूंद लेंगे। आटा बिल्कुल महीन गूंदना है, ज़्यादा सख्त नहीं गूंदना है, ताकि हमारी नमकीन अच्छी बने। इसे 10 मिनट के लिए हम रेस्ट देंगे, भिगाएंगे। 10 मिनट के बाद इसकी हम लोई बनाएंगे। लोई बनाने से पहले इसे एक बार फिर से हाथ में अच्छी तरह हम इसे मसल लेंगे और बाद में इसकी लोई बना के इसकी इसे बेल लेंगे और बेलने के बाद इसे स्क्वायर शेप में हम कट करेंगे। कट करने के बाद सूजी कटर आता है, सूजी कटर से इसके चारों साइड सूजी कटर से फिर से एक बार थोड़ी सी कट कर लेंगे चारों किनारों को। और फिर सूजी कटर से ही मैं स्क्वायर के शेप में नमकीन को आकार दूंगी। आपको जिस आकार में पसंद है उस आकार में आप कट कर लीजिए, लेकिन सूजी कटर से अगर आप कट करेंगे तो इसके चारों साइड्स में अच्छा एक शेप आ जाता है। आप जरूर जरूर इसी कटर से कट कीजिए ताकि आपके नमकीन भी बहुत अच्छे बने आकार में, शेप में। तो देखिए तैयार हो गई कट करके हमारी सारी नमकीन। देखिए कितनी सुंदर बेली है, हल्दी भी दिख रही है, अजवाइन भी, कलर भी बहुत सुंदर आ रहा है। कैसी बेली है, ज्यादा मोटी नहीं, ज्यादा पतली नहीं, मीडियम साइज में। इसी तरह हमने बेलनी है और कट करनी है अच्छी तरह से। अभी हम इसे तेल में डीप फ्राई करेंगे। डीप फ्राई करने के लिए तेल को मैंने पहले गरम कर लिया है और जब मैं नमकीन ऐड कर रही होती हूँ तो मैंने फ्लेम को सिम किया है।
आप भी बिल्कुल इसी तरह नमकीन फ्राई करना। देखिए नमकीन जैसे ही मैंने तेल में डाली, मैंने फ्लेम को हाई पर रखा है और देखिए नमकीन कितनी फूल गई है। सभी की सभी नमकीन फूली है, बिल्कुल क्रंची लग रही है। इसे हम निकाल लेंगे, एक्सेस ऑयल को भी निकाल लेंगे और कितनी सुंदर दिख रही है ये हमारी नमकीन गोल्डन ब्राउन कलर में फ्राई हुई है, तली गई है। देखिए कितनी सुंदर तली गई है। आप ज़रूर ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिए ताकि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट, बेहद उम्दा लगती है। इसे हम निकाल लेंगे। अगर आप किसी दूसरे फ्लेवर में इसे बनाना चाहते हो, जैसे ही हम निकालेंगे तुरंत ही हम, मेरे पास सांबर मसाला था, सांबर मसाला हम इस पर छिड़केंगे और इसे टॉस करेंगे। सांबर मसाला आपको जैसे स्वाद में चाहिए उसी स्वाद में आप ऐड कीजिए। मैंने यहाँ आधा टीस्पून सांबर मसाला डाला है और डालने के बाद इसे हमने टॉस कर लिया और सभी तरफ से ये सांबर मसाला इन नमकीन को लग गया है। तैयार हुई हमारी सांबर मसाला फ्लेवर की ये नमकीन खाने में बेहद टेस्टी लगती है। और ये है सिंपल वाली हल्दी और अजवाइन की नमकीन, ये भी बिल्कुल क्रंची बिस्किट की तरह लगती है। आप ज़रूर ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिए। Multi Kitchen Pune चैनल को अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और तैयार हुई हमारी ये सांबर मसाला और हल्दी और अजवाइन की नमकीन दो फ्लेवर में multi kitchen Pune special Diwali special. Video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और Multi Kitchen Pune चैनल को फेसबुक और Instagram Page पे ज़रूर ज़रूर फॉलो कीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और नई नई रेसिपी आप देखते रहे, खाते रहिए, खुश रहिए। Multi Kitchen Pune चैनल को देखते रहिए।